तो मैं नॉर्मल संदे की तरह दिस्नी होस्टार देख रहा था क्या देखूं क्या देखूं हाँ सिविल वार एक मिनट इससे पहले आप मुझसे ये बोले कि मून नाइट क्यों नहीं तो मैं बता दूं कि बस वीडियो के लिए वर्ना एक मिनट ये क्या है तो मैंने सर्च किया और मुझे पता चला कि ये ओ हाँ उससे पहले कंटेंट हे गाइस वेल्काप अचला के स्क्राब तो आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे अबाउट सीजी आई तो उससे पहले जार्वेस स्टांडर्व वीडियो तो आराउंड 90% of movies, CGI और VFX का यूज करती है बट ये CGI है क्या तो CGI का full form होटा है computer generated imagery मतलब image को digitally create करना movies में इसको 3D image बनाने के लिए यूज करा जाता है ये VFX की sub category है बट अब ये VFX क्या होता है तो इसके लिए चलते हैं दूसरे universe एक ही idea कितनी बार चिपकाओगे जब तक 1K नहीं हो जा ये गाइस वैलकम बैक टोने चनल के स्क्राइब वोक तो आज मैं आप लोगों को अपनी लाइफ जर्नी बताऊंगा तो गाइस आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि VFX क्या होता है उससे पहले कप्रे चेंज करूंगा हाँ ये ठीक है विएफएक्स में विज्वल एफेक्ट इमेज को क्रियेट या मैनुपलेट किया जाता है इसको फिल्मेकिंग में यूज किया जाता है कैसी जैसे एक्जांपल में ले लेतने तो एक्टर नी सीन रिकॉट करे देन उसको विएफेक्स यूज करके थैन और एंड लास में मूवी सीन में एड करके उसे एक निव सीन बनाया जाता है और एक्टर की फेस पर मार्किंग भी यूज करी जाती है तो रिकॉर देर फेसिल एक्सप्रेशन 2020 बेस्ट विएफेक्स ऑसकर द्यून को मिला है और आपको पता है द्यून मूवी में वहन लोगों न सेंड ब्राउन स्क्रीन अपर चला मूव इत्ती ऑसम क्यों थी तो जाने से पहले अब अब अपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर जी और वह में भी उस वाली उनिवर्स में मेरे 900 सब्सक्राबर होगी होंगे नहीं हुए तो सब्सक्राब कर जीजिए 900 सब्सक्राबर के लिए थे नहां टाक होगे तो आपको बटा चल गया वीडियो में आगे बरते हैं तो जो एंड्रियो टॉबी मेक्वाइर की सूट थे वो उस मोविस में सीजी आई बहुत कम यूज़ करे गए थे स्पाइदर मैन सूट पे बट निव स्पाइदर मैन आय जो टॉम वाला स्पाइदर मैन आया तो उसमें सीजी बहुत जादा यूज़ करे गए थे आपको एक और फैक्ट बटाते हैं कि नोवे होम में जो लास्ट का फाइटिंग जिसमें टीनों स्पाइदर मैन मार्क्स पहन जो भी आखरी के सीन है उसमें लोग ने कभी मार्क्स पहना ही नहीं था उसमें सीजी आई का यूज़ कि अगया था उसमें पुरानी स्पाइदर मैन थे अगर आप सूट डेखेंगे मूवीज में देखेंगे तो वह जब नेक बेंड करते हैं उनके रिंकल्स परते हैं थोड़े बहुत ही दिखाते हैं क्योंकि बहुत ज़्या नहीं दिखेंगे तो क्या सीजी एक्सपेंसिव है इसका एंसर है हाँ अफकोर्स एक्कॉर्स एक्कॉर्डिंग्स रेंडर डैट 2018 में एवरेज कॉस्ट सीजी आई अनिमेशन 3D एफेक्ट लगभग 33.7 मिलियन यूएस डॉलर में पर मूवी होते हैं और क्या आपको पता ह बड़ी-बड़ी हॉलिवुड मूवीज के cga और vfx इंडिया में बनते हैं because of comfort level of communication उसी के साथ यहां talent और creativity बहुत ज़ादा है मेरी वीडियो के लिए लो और उनके हिसाब से यहां less cause भी उटती है तो आपका सवाल होगा इंडियन मूवी में अच्छे vfx क्यों नहीं एजांपल बाहुबली तू का बज़ेट था 250 करोर ट्रिपल आर का था 550 करोर रोबोट 2.0 का था 570 करोर और वहीं पे अवेंजर्स इंड गेम का था 356 से 400 मिलियन युवेस डॉलर और अवटार 356 मिलियन डॉलर मतलब कुछ इतना रुपीज में होगा तो आप समझी दे हू आप से यहां का प्राइस थोड़ा कम तो हो गए जो इंडियन मूवी से उनका भी वेफेक्स बहुत अच्छा होने लगा है और एक्जांपल टिपल आर को ले लिजे रोबोट 2.0 को ले लिजे बाहुबली टू को ले लिजे उनकी वेफेक्स बहुत अच्छे हैवी यूस अगर मुझसे पूछा जाए तो यार बिल्कुल नहीं तभी कोई पूछता नहीं क्रियेटिविटी यूस ना कर दी जाए तक वेफेक्स या ज़्यादा पैसा फोगने से कुछ नहीं होगा अगर आपने आइरन मैन बन टू थी देखाऊगा तो उसमें सूट किते मेकैनिकल लगते हैं मतरब उसमें जो एक एक पार्ट ऐसे जॉइंट होना और बट वहीं पे जब इन्फिनिटी वार आई तो उसमें जब नैनो सूट आ गया तो उसमें मुझे खाली एक सीन जो उसमें हेलमेट से आइस पे आता है तो आप देख सेकते उसमें सापसा पता चला है कि क ग्राय रहा था लेकिन फाइट सीन में बहुत ही ओसम था इतना है इस वाली वीडियो के लिए थैंक्यों फॉर वाचिंग डिस वीडियो अगर आपको यह वीडियो पसंद आई तो लाइक कर दीजेगा कमेंट करिएगा और सेर करें अपने दोस्तों के साथ जिनको सीजिया मैं नहीं पता उनके सामने आप हीरो बनिए सेर करके वीडियो मिलता हूं मैं आपसे नेक्स वाली वीडियो में चैनल को सब्सक्राइब जरू कर दीजेगा लीजेगा एंपन्यियो साप के लए लाटना हो मैं तो फ्लिस कर दतों डि Owen लेट्स mekę 900 सब्सक्राइबर्स और वो आप ही आप में तो इस बार STOC कर देना कास मुझे भी VFX आते हैं अगर आपने वर्च्वल यूटीबर वाली वीडियो नहीं देखी तो डेख लीजिए